हेलो गाइज मेरा नमें हिमाजू और आप देख रहे हैं रैसल एलर्ट सो गैसे कि आप सब जानते हैं यह 2020 हो चुका है स्टार्ट और कह सकते हैं यह यह के लिए काफी बड़ा साबित हो सकता है क्योंकि इस यहर में हमें बहुत सारे सौकिंग रिटर्ण अनेस्पेक्टेड चैंपियन कई सारे ड्रीम मैचेस देखने को मिलेगे और आजकी वीडियो में मैं ऐसी पास सर्प्राइज के बारे में बात करने वाला हूं जो कि हमें 2020 मे WWE में होते वे दिख सकते हैं तो अपनी काउंट डाउन स्टार्ट करते हैं नंबर फाइब से दन नंबर फाइब पर यह है कि जॉन सिना बन जाए 17 टाइम वर्ल्ड चैंपियन डवी चैंपियन सिप जीत कर अपसाहिदी कोई ऐसा फैन होगा WWE का जो कि उन्हें 17 टाइम वर् ले बठ हो सकता है इस यहर उनके कुछ और प्लैंस हो और वह में रैसलमेनिया समर स्लैम ऐसे कुछ इवेंट में कम्पीट करते हुए दिखे और वह साइद इस बर बन जाए 17 टाइम WWE वर्ल्ड चैंपियन डवी चैंपियन सिप को जीत कर अब क्या पता वह चीज ब्रॉक ल सुपर्श्टार एज एंड दी बेश्ट इन दा वर्ल्ड सी एम पंक अब सी एम पंक बैटिंग ओर्ट में सेकेंड फेवरेट है टू विन रॉयल रंबल रोमर रेंस के बाट बट इसका मतलब यह नहीं कि वह में रॉयल रंबल में रिटर्न करते हुए दिखेंगे हो सकता क्योंकि उनकी न्यूज अब डव डवली ए अपने ओफिसल वेबसाइट पर भी मेंसन करने लगी इसलिए कह सकते हैं इसलिए हमें सी एम पंक रिटर्न करते हुए दिखेंगे उसके अच्छे कासे चांसे से वहीं बात करें रेटेट आर सुपरश्टार एज के बारे में द सेग्मेंट इसलिए करवाए गया था ताकि WWE हिंट करना चाहती है कि हमें एज का रिटर्न काफी जल देखने को मिलने वाला है और वो हमें रिटार्मेंट से बाहर आकर फाइट करते हुए दिख सकते इसलिए लेट सी अगर उनके रिटर्न होने के चांसे से 2020 में दैन वो कह को यहीं लग रहा है कि जब भी रॉंड रॉजी रिटर्न करेगी वह हमें रिटर्न करते वे दिखेगी रॉव में क्योंकि वहां पर बैक की लिंच है और उनसे रॉंड रॉजी को अपना बदला लेना है अपनी हार का अब इसके भी होने के अच्छे कासे चांसे से बड़ से ब्रॉक लेस्नर रॉम में गया है दन तब से मुझे ऐसा लग रहा है कि हमें रॉंड रॉजी रिटर्न करते वे दिखेगी स्मैक डॉन में पहला रिजन यह कि फॉक्स ने डिमांड किया था डब डबली से कि उनके ब्रैंड पर ब्रॉक लेस्नर या फिर रॉंड और सबसे बड़ी रिजन जो है वो यह कि अब स्मैक डॉन की वोमेंज डिविजन उतनी कुछ ज़्यादा श्ट्रॉंग नहीं बट हम सब रॉम में देगे तो वहाँ पर बैक की लेंच सॉरलेट फ्लेट जैसे बड़ी सूपर स्टार है जो की रेटिंग ड्रॉक करते है इ डेड मैन अंडर्टेकर वर्सेस दी आइकन श्टिंग के बीच अब इस मैस से लेटर 2019 में भी काफ़ ज़्यादा रूमर आये थे कि हमें देखने को मिल सकता है बट हमें ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता है तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि यह मैच हमें कभी भी देखन अब यह बात तो मुझे लगबग कंफर्म लग लगी 2020 के एंड होते होते तक हमें डेफिनेटली चैंपियन बनते वे दिखेंगे और यह चीज मैंने आप सबको अपने चैंपियंस के प्रेडिक्शन वाली वीडियो में बताया था बट इसका मतलब यह नहीं कि वह हमें दि देखा है कि WWE को ज़्यादा फरक नहीं पड़ता कि अखिरकर ओडियंस करेक्शन रोमर डेंस को किस तरह का मिलता है वो उनके साथ वही चीज करती है जो उन्हें अच्छा लगता इसलिए क्या पता हुआ हमें दिफिंड ब्रे वाइट के श्ट्रिक तोड़कर बनते में दि कर दीजे तो मिलते हैं अगली वीडियो में